हेलो फ्रेंड, मैं S M Prajapati SMV Knowledge Point के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। और फ्रेंड, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको आपके कंपटीशन और इंटरमीडिएट से संबंधित बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिल जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे homogeneous differential equation, how we can solve given homogeneous differential equation. जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, तीन क्वेश्चन यहाँ पर हैं और ये तीनों क्वेश्चन Homogeneous Differential Equation से रिलेटेड हैं। तो आइए देखते हैं कि Homogeneous Differential Equation किस टाइप का होता है और इसको सॉल्व करने का मेथड क्या होता है। तो यहाँ पर जरा देखिए, अगर हम लोग d y by d x को लिखें, जो भी डिफरेंशियल इक्वेशन दिया हुआ हो, d y by d x को एक तरफ कर लें, बाकी जो दूसरे तरफ का फंक्शन है अगर इस तरह से हो, f x y upon g x y, इस तरह का, means d y by d x को एक तरफ, बाकी सारे टर्म को एक तरफ करेंगे और इस तरह से ये क्या बन जाएगा, फ्रैक्शन बन जाएगा, भिन्न बन जाएगा। तो जब यह भिन्न बन जाएगा, फ्रैक्शन बन जाएगा, तो यहां पर जो पावर ऊपर रहेगा उतना ही पावर नीचे रहना चाहिए। जैसे अगर ऊपर यक्स स्क्वायर है, यक्स का पावर टू है, तो नीचे भी जो भी पद रहेगा उसका भी पावर उतना ही रहेगा। मीन्स यहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर मीन्स अंश और हर दोनों की पावर क्या होंगी, समान होंगे। तो इस टाइप के जो भी इक्वेशन रहेंगे उसको हम लोग Homogeneous Differential Equation कहेंगे। जैसे यहाँ पर देखें d y by d x plus y square upon x square, तो यहाँ पर देखेंगे वाई स्क्वायर है, इसका पावर टू है, नीचे एक्स स्क्वायर, इसका भी पावर कितना है, टू है। इसी तरह से इधर y है अपान x है, इसका पावर वन है, इसका पावर वन है, तो यह क्या है, Homogeneous Differential Equation है। तो Homogeneous Differential Equation को सॉल्व करने के लिए हम मानते हैं y equal to v x। यहाँ पर Homogeneous Differential Equation को सॉल्व करने के लिए हम y equal to v x मानते हैं। फिर दोनों साइड को जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इस तरह से आएगा d y by d x equal to, यहाँ पर देखेंगे first into differentiation of second जब करेंगे तो v प्लस एक्स और डी वी बटा डी एक्स, इस तरह से इसका डिफ्रेंशिएशन आता है। मीन्स y की जगह हम लोग वी एक्स रखेंगे और d y by d x की जगह v plus x d v by d x रखकर इस तरह की प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। जैसे कि देखेंगे यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, तो हम सबसे पहले पहले क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाते हैं। तो सॉल्यूशन ऑफ फर्स्ट, यहाँ पर देखेंगे two x y d y by d x equal to x square plus y square. तो d y by d x को एक तरफ करेंगे, बाकी सबको दूसरी तरफ करेंगे, तो यहाँ पर x square plus y square upon two x y इस तरह से। अब यहाँ पर हम लोग मानते हैं let y equal to v x, जिस तरह से यहाँ पर हमने माना है इसी तरह से यहाँ पर y equal to v x हम लोग मान लेते हैं। फिर देखेंगे d y by d x, d y by d x की जगह यहाँ पर क्या आएगा, first into differentiation of second x का वन हो जाएगा प्लस सेकेंड एक्स और into d v by d x. यहाँ पर जरा देखें d y by d x को हम लोग किससे रिप्लेस करेंगे, v plus x d v by d x से हम लोग इसको रिप्लेस करेंगे। तो इस तरह से ये जो इक्वेशन वन है देखेंगे इस टाइप्स का हो जाएगा। यहाँ पर लिखेंगे d y by d x की जगह v plus x d v by d x equal to, यहाँ पर देखेंगे एक्स स्क्वायर और वाई की जगह लिखेंगे भी एक्स, तो वाई स्क्वायर है तो v square x square upon, upon क्या है टू, यक्स की जगह यक्स और भी की वाई की जगह लिखेंगे भी एक्स। तो इस तरह से यहाँ से v plus x d v by d x equal to, यहाँ से देखेंगे एक्स स्क्वायर को कॉमन लीजिए, नीचे एक्स स्क्वायर है यह इससे कट जाएगा और यहाँ पर बचेगा क्या, यहाँ पर बचेगा one plus v square upon two v, इस तरह से बचेगा। अब इस भी को इस साइड में ले चलेंगे, x d v by d x equal to one plus v square upon two v, v को राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करेंगे माइनस भी हो जाएगा। अब एलसीएम ले लीजिए तो इस तरह से हो जाएगा x d v by d x equal to one plus v square minus two v square upon two v. अब यहाँ से इसको जब माइनस करेंगे तो देखेंगे इस तरह से यह आ जाएगा x d v by d x equal to one minus v square upon two v. अब डी वी वाले टर्म को भी वाले टर्म को डी वी के पास लाएंगे और डी एक्स वाले टर्म को इस साइड में ले चलकर एक्स को भी उधर ट्रांसफर कर लेंगे। मीन्स देखेंगे यहाँ पर यह हो जाएगा two v upon one minus v square equal to d x upon x, इस तरह से। अब यहाँ पर डी वी भी रहेगा, यहाँ पर ये क्या है डी वी। अब दोनों साइड का हम इंटीग्रल कर लेंगे तो इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, तो यहाँ से देखेंगे ये हो जाएगा two v upon one minus v square d v equal to Integral of d x upon x. यहाँ पर जरा देखें वन माइनस we square को अगर हम लोग टी मानते हैं, देखें इसका इंटीग्रल कितना आएगा, वन माइनस we square को देखेंगे इस तरह से वन माइनस we square को टी मानेंगे तो यहाँ से आएगा minus two v d v equal to d t, और यहाँ पर टू भी डी वी तो है ही, यहाँ पर आएगा माइनस डी टी, मीन्स इसका जो इंटीग्रल आएगा वह आएगा माइनस लॉग, यहाँ पर इंटीग्रल आएगा minus log one minus v square, और यहाँ पर जब इंटीग्रल करेंगे तो लॉग यक्स और प्लस इसके साथ <clears throat> एक कांस्टेंट जोड़ना है, तो एक कांस्टेंट जोड़ने की जगह हम लोग लॉग सी जोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि जब दोनों साइड में लॉग आ रहा है तो यहाँ पर कांस्टेंट सी लॉग के साथ ऐड कर सकती हैं या फिर माइनस भी कर सकते हैं। यहाँ पर इस तरह से देखेंगे यहाँ पर यह हो जाएगा minus log one minus v square equal to log, यहाँ पर हो जाएगा यक्स सी, और यहाँ के माइनस को हम लोग ऐसे भी तो लिख सकते हैं, यहाँ पावर माइनस वन, और इसका मतलब होता है one upon one minus v square. तो इस तरह से अब यह लॉग लॉग दोनों साइड से हटा देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा one upon one minus v square equal to x c. अब भी की वैल्यू हम लोग रख देंगे तो यहाँ पर देखेंगे जो हमने माना है y equal to v x, तो यहाँ पर v equal to हो जाएगा y by x, तो यहाँ से v की जगह रखेंगे y by x, तो one minus y square upon x square equal to x c. अब यहाँ पर x LCM लेकर ऊपर भेज देंगे तो यहाँ पर देखेंगे इस तरह से हो जाएगा x square upon x square minus y square equal to x c. अब एक एक्स से एक एक्स को हम चाहें तो कैंसिल भी कर सकते हैं, तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा x upon x square minus y square equal to c. इस तरह से इस डिफरेंशियल इक्वेशन को आप सॉल्व कर लेंगे होमोजीनियस मेथड की सहायता से। अब आती हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू बहुत ही इंपॉर्टेंट है कंपटीशन की दृष्टि से। तो solution of question number two, solution of question number two, d y by d x equal to y by x plus phi y by x upon phi dash y by x. तो यहाँ पर इसको सॉल्व करने के लिए भी हम मानेंगे let y equal to v x, इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो d y by d x equal to यहाँ पर हो जाएगा v plus x d v by d x. और इस तरह से जब इस मान को यहाँ पर रखेंगे, इस इक्वेशन वन में रखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा v plus x d v by d x equal to, देखेंगे y बाई एक्स की जगह क्या रख देंगे, we x. जब y की जगह we x रखेंगे तो यहाँ पर मिलेगा ओनली v और प्लस यहाँ पर फाई y बाई एक्स की जगह v हो जाएगा अपान फाई डैश, यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, v हो जाएगा। क्योंकि देखेंगे यहाँ से v equal to y by x, देखेंगे यहीं से क्या हो जाता है, v equal to y by x. तो जहाँ जहाँ y बाई एक्स है वहाँ वहाँ पर हमने v रख दिया और d y by d x की जगह v plus x d v by d x रख दिया। अब v से भी दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से बचेगा x d v by d x equal to phi v upon phi dash v, इस तरह से बचेगा। इस v के फंक्शन को डी वी के पास ले आएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा phi dash v upon phi v d v, और डी एक्स को राइट हैंड साइड में ट्रांसफर करेंगे और यक्स को अपान लगा देंगे। अब देखेंगे यहाँ पर क्या है, बहुत ही अच्छा सा अब यह क्वेश्चन बनता है इंटीग्रेटिंग बोथ साइड। जब दोनों साइड का समाकलन करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे तो इस तरह से बन जाएगा फाई भी डी भी और इस साइड में बनेगा d x upon x. Means यहाँ पर इसको लिख सकते हैं one by x d x भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखेंगे इस फंक्शन का डिफरेंशिएशन यहाँ पर मौजूद है, इसलिए इसका जो, अ, समाकलन के बाद जो वैल्यू आएगा वह आएगा लॉग, देखेंगे इस तरह से आएगा लॉग फाई भी आएगा, और यहाँ पर इसका जो समाकलन आएगा वो आएगा लॉग एक्स और प्लस लॉग सी। यहाँ पर कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन हम लोग लॉग के साथ लिखेंगे, मीन्स सी न लिखकर लॉग सी लिखेंगे, क्योंकि जब दोनों साइड में लॉग आता है तो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन को लॉग के साथ ही लिखा जाता है, ताकि दोनों साइड से एंटी लॉग लें तो वह डिसअपियर हो जाए, समाप्त हो जाए। यहाँ पर जरा देखें फाई भी इक्वल टू हो जाएगा लॉग यक्स सी।
लॉग की प्रॉपर्टी से दोनों का एक्स और सी का इंटू हो गया। अब दोनों यहाँ से देखें ये लॉग भी रहेगा, अब दोनों साइड से लॉग क्या करेगा, कैंसिल हो जाएगा, आएगा five v equal to x c. अब भी इक्वल टू फिर वही बात है, y बाई एक्स रखना है तो यहाँ पर रख दीजिए y by x equal to x c. तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर टू का ये सलूशन प्राप्त होता है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। तो क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है कि d y by d x plus y square upon x square equal to y by x. यहाँ पर भी जरा देखें, यह भी क्या है, डिफरेंशियल इक्वेशन है और यह होमोजीनियस फॉर्म है, क्योंकि यहाँ पर जब इसको सॉल्यूशन ऑफ थ्री, यहाँ पर जरा देखें solution of three d y by d x equal to y square by x square को जब हम लोग राइट हैंड साइड में ले चलेंगे तो यह माइनस के साथ आ जाएगा इस तरह से, और यहाँ पर यह प्लस वाई बाई एक्स तो है ही, इसको इस साइड में ले लेंगे माइनस हो जाएगा। अब उसके बाद फिर वहीं हम लोग रखेंगे let y equal to v x, यहाँ पर मानेंगे इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x equal to v plus x d v by d x आता है। अब यह वैल्यू यहाँ पर रखेंगे जब इस इक्वेशन में, तो यहाँ से v plus x d v by d x, देखेंगे d y by d x की जगह ये वैल्यू रख देंगे और y की जगह we x रखेंगे, तो जब यहाँ पर रखेंगे तो माइनस देखेंगे ये इक्वल हो जाएगा माइनस वाई की जगह we x, तो v square x square upon x square, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर है। और यहाँ पर जरा देखेंगे प्लस वाई की जगह we x रखिएगा अपान एक्स, तो यह एक्स से एक्स कट जाएगा और यहाँ से जो बचेगा v plus x d v by d x equal to minus v square और यहाँ से बचेगा प्लस भी, देखेंगे इस तरह से, और यह भी से भी दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से बचेगा x d v by d x equal to minus v square. V square को डी वी के साथ लाइए और यक्स को डी एक्स के साथ ले जाते हुए राइट हैंड साइड में लिख लीजिए, तो यहाँ से d v upon minus v square equal to d x upon x.
अब यहाँ पर इसको ऊपर जब ले चलेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा minus v power minus two d v equal to one upon x d x. Integrating both side, minus को बाहर ले लीजिए, v power minus two d v equal to one by x d x. दोनों साइड का इंटीग्रल ले लिया, समाकलन ले लिया। अब इसके बाद जब इसका इंटीग्रल करेंगे, यहाँ पर पावर माइनस टू है, अब इसका जब इंटीग्रल करेंगे तो पावर एक ऐड होता है, देखेंगे इस तरह से आएगा माइनस, यहाँ पर हो जाएगा v power minus two plus one upon minus two plus one, इस तरह से होता है। और यहाँ पर आएगा लॉग यक्स और प्लस इसके साथ एक कांस्टेंट सी जोड़ दिया। अब यहाँ से देखेंगे यह माइनस वन इस माइनस से कैंसिल होकर क्या दे देगा, प्लस दे देगा, और यहाँ से देगा v पावर माइनस वन। तो इसको लिख सकते हैं v power minus one equal to log x और प्लस सी। V की जगह यहाँ पर इसको लिख सकते हैं one upon v equal to log x और प्लस सी, और v equal to y by x. यहाँ से जरा देखेंगे यही इम्प्लाइज कर देता है v equal to y by x। तो यहाँ से v की जगह जब y बाई एक्स रखेंगे तो y नीचे रहेगा और x कहाँ चला जाएगा ऊपर, तो इस तरह से यह हो जाएगा x by y equal to log x plus c। इस तरह से यह इसका सलूशन प्राप्त हो जाता है।